अस्सलाम वालेकुम, welcome to back my YouTube channel IK HD। दोस्तों उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों जो मैं आज वीडियो एडिट करने वाला हूं, आपने थंबनेल तो देख लिया होगा। तो पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूं कि कौन सी है जिसको हमने देख के वीडियो एडिट करनी है, मतलब है कि जिस तरह एडिट करनी है। तो ये है राजा उमर की वीडियो। जैसे आप देख रहे हैं बैकग्राउंड ब्लैक, फिल्टर लगा हुआ है, ये देख लें वीडियो।
बेटी को आपकी वजह से रास्ता बदलना पड़े।
मैं कहता हूं कि हम भी इसी तरह सेम वीडियो एडिट करें, वो भी फुल HD 4K quality में और सेम इसी ही तरह। तो आपने वीडियो लास्ट तक देखनी है, तो मैं स्टार्ट करता हूं वीडियो एडिट करना। तो आपको दिखाता हूं। सबसे पहले मैंने जाना है capcut के अंदर। तो आजकल जो capcut का इशू चल रहा है कि प्रो वाले ऑप्शन वो कहते हैं कि आप परचेज़ करें, हमें पैसे दें और आप ख़रीदें। इसका हल मैंने निकाल लिया। अगर आपके पास ये capcut नहीं है तो आपने लेनी है, तो आपने स्क्रीन पे नंबर देख लिया होगा, तो उस पर आप राब्ता कर सकते हैं WhatsApp पे और आप वहाँ से capcut ले सकते हैं। तो जो मेरी वीडियो है जो मैंने करनी है एडिट, मैं उसको करता हूँ ओपन। ये वाली नहीं है, तो नेक्स्ट वीडियो जो है मेरी ये वाली मुझे लगता है, हाँ ये वाली वीडियो मैं आपको एडिट करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसकी आवाज़ कर लेता हूँ बंद। तो लास्ट वाला जो है एडिटिंग वाला, मतलब कि जो उनका लोगो होता है capcut का, वो मैं कर देता हूँ बैक। तो सबसे पहले मेरी आप वीडियो देखें, 11 सेकंड की है, थोड़ी सी हाई क्वालिटी में है क्योंकि iPhone 13 Pro Max पे बनी हुई है। तो यहाँ से हम करेंगे स्टार्ट वीडियो एडिट करना, जहाँ पे मैं देख रहा हूँ। तो सबसे पहले हमने राजा उमर की कॉपी करनी, मतलब कि वो किस तरह एडिट करता है, हमने उसी की तरह सेम ही एडिट करनी है और आपको दिखाना है कि आप भी उसी तरह फुल HD full quality में एडिट करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चले जाते हैं, वीडियो के ऊपर क्लिक करके फिल्टर पे जाते हैं। फिल्टर के ऊपर जाने के बाद मूवी का, मतलब कि मूवी फिल्टर का नेम है, मतलब कि वहाँ मूवी के फिल्टर होते हैं, ऑल मूवी के। तो सबसे पहले जो हमने फिल्टर लगाना है वो है ओपन हैंग, मतलब कि क्या कोई भी लिखा हुआ है आपने देख लें, वो टोपी वाला आदमी है। तो इस फिल्टर की हमने रेजोल्यूशन रख लेनी है तकरीबन तकरीबन 1440 पे। तो उसके बाद जो हमने काम करना है, तो हमने चले जाना है उसी वीडियो के ऊपर क्लिक करके, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने क्लिक किया, तो आपने उसके बाद जाना है एडजस्ट है।
एडजस्ट के ऊपर जाके आपने ब्राइटनेस को थोड़ा सा 5% के ऊपर कर देना है। तो कंट्रोल को भी आपने तकरीबन 3, 4, 5 अपनी वीडियो के हिसाब से जो आपको अच्छा लगे और बेहतर लगे। तो उसके बाद हमने सैचुरेशन को भी तकरीबन 8, 9, 10 तकरीबन इसके अंदर अंदर आपने रखना, 10 के ऊपर नहीं जाना। ऊपर जाना भी है तो आपने पहले देखना है कि हमारी वीडियो की क्वालिटी कैसी है और हम ऊपर कर सकते हैं या नहीं। तो उसके बाद आ चुका है ब्राइटनेस। ब्राइटनेस को भी थोड़ा सा 5% पे हम ऊपर ले जाएं। तो जो है शार्पन, जो ये चीज़ है ना, इसको हमने, ये हमारी वीडियो की क्वालिटी बढ़ाती है। मतलब कि हमारी जो वीडियो है वो, हमारी जो वीडियो है ना उसको फुल HD करती है। तो इसको आपने कर देना है तकरीबन, इसको भी 40 के ऊपर लेके छोड़ देना है, बस ऊपर नहीं जाना। तो उसके बाद आ जाता है HSL main point, जो हमारा बैकग्राउंड कलर होता है, फेस कलर होता है, कपड़ों का कलर चेंज होता है, सब इसी के अंदर है। तो HSL के ऊपर आ जाना है। तो आपने रेड को छोड़ देना, जो पहले नंबर पे ना रेड, उसको छोड़ देना है और आपने मतलब कि जो येलो कलर के साथ है उसके ऊपर क्लिक कर देना। तो आपने जो ये ऑप्शन है ना, ये हमारे फेस को डिपेंड करता है, मतलब कि हमारा फेस क्लियर करता है। तो आपने इसको रख देना है तकरीबन 35 पे। तो इसको आपने कर देना है 15 पे। देख लें कैसे क्वालिटी बढ़ रही है। और जो हमारा बैकग्राउंड है हमने करना है ब्लैक, जिस तरह आपने राजा उमर की वीडियो देखी थी, मैंने आपको दिखाई है। तो जो येलो कलर है हम उसको करते हैं डाउन, ये भी डाउन हो चुका। और जो ग्रीन कलर है उसको भी हम करते हैं बिल्कुल डाउन। तो हो चुकी उस तरह, हो तो चुकी है, अभी और भी कुछ रहता है। तो आपने जो हमारे जो ये कपड़े हैं ना, मेरे कपड़े हैं सफ़ेद कलर के, तो जब मैंने एडिटिंग की थी तो उसके अंदर कलर ब्लू सा हो गया। तो मैं कहता हूँ कि ये भी मेरे वाइट ही रहे। तो हमने ये ब्लू को थोड़ा सा अप कर देना और जो मेन ब्लू है ना इसको हमने डाउन कर देना है। तो यहाँ पे तो हम चाहते हैं, हम बढ़ाना चाहें तो बढ़ा भी सकते हैं, पर नहीं, जो ओरिजिनल ही रहे, क्योंकि जो वीडियो के हिसाब से है ना वो बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो उसके बाद जो ये है जामन कलर, वो आप देख रहे हैं कि जहाँ पे बालों पे है और सर के बालों पे भी है। हम उसको करते हैं थोड़ा सा ऊपर बढ़ा के देखते हैं, खतरनाक हो चुका है। हम करते हैं इसको डाउन, अपनी वीडियो के हिसाब से आपने डाउन करना है। तो जो पिंक कलर है उसको हम बढ़ा देते हैं तकरीबन 10%। तो यहाँ पे भी लिप्स पे आ चुका है और जहाँ पे मतलब कि थोड़ा थोड़ा सा रेड रेड शो कर रहा है ना, वहाँ पे वो आ चुका है। तो इसको हम करते हैं डन। यहाँ पे डन हो चुका है और हम आ जाते हैं हाईलाइट पे। हाईलाइट को तकरीबन 10 पे, और शेडो जो है उसको भी हम रखते हैं 10 पे, और जो ब्लैक है ना, ब्लैक्स, इसको हम 1% या 2% डाउन कर देते हैं, मतलब कि माइनस की तरफ। तो जो टेम्प है ना, तो आप देख लें, टेम्प को इस तरफ लेके आ गया हूँ तो बहुत ही ब्लू, और इस तरफ आ चुका हूँ तो रेड ही रेड। तो हमने उसके हिसाब से कम करें तो बुरा लग रहा है और बढ़ाएं तो थोड़ा सा खूबसूरत ही लग रहा है। तो मैं कहता हूँ कि सिर्फ 5% पे इसको कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। उसके बाद जो हमारी चीज़ आ चुकी है रीटच एडिटिंग, मतलब कि उसी वीडियो के ऊपर आपने क्लिक करना है और तकरीबन 2 4 6 8, आठवें नंबर पे आता है रीटच, इसके ऊपर क्लिक करना है और फेस के ऊपर आ जाना है। तो आपने जो भी चीज़ छेड़नी हो, फेस छेड़ना हो, आपके चेहरे पे दाने हैं, जो मेरा ये दाना आप देख रहे हैं इसको मैं हटाने की कोशिश करता हूँ, तो कितना चेहरा स्मूथ हो चुका है ये देखें आप। तो हम इसको ज़्यादा नहीं करेंगे, हम इसको करेंगे 40, मतलब कि 40, मैं कहता हूँ 50 पे कर देते हैं। तो और भी चीज़ें हैं आपकी आइस, नोज़, मतलब कि जहाँ भी आपको फॉल्ट हो, मतलब कोई भी आप चीज़ एनीवन कोई भी अच्छा करना चाहते हैं तो वो यहाँ से हो जाएगी। तो ये जो है वाइटनिंग, तो इसको आपने ये, इसका क्या मकसद है? इसका मकसद ये है कि आपकी जहाँ भी चेहरे पे कोई भी चीज़ ब्लैक, मतलब कि शेडो आ रहा हो, कहीं भी गर्दन के नीचे या कहीं भी मतलब कि ब्लैक ब्लैक आ रहा हो, तो इसको ये वाइट करता है। तो आपने देखनी है, ये देखें कितना वाइट हो चुका है। तो हमने ज़्यादा नहीं करना, हमने वो करना है जो हमको बेहतर लगे। तो उसके बाद जो हमारे दांत होते हैं, मतलब कि हम वीडियो बनाते हैं, वीडियो के अंदर मतलब कि कलर देते हैं, कलर देने के बाद वो येलो कलर शो करते हैं दांतों के ऊपर, वो पीला सा कलर चढ़ जाता है। तो ये है टीथ, वाइट टीथ, हाँ। तो इसको हम बढ़ा भी सकते हैं, डाउन भी कर सकते हैं। तो मेरे यहाँ पे दांत पता नहीं कैसे आ रहे हैं, मुझे इतना मतलब कि अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं इसको वाइट कर रहा हूँ। तकरीबन मैं इसको 50 के ऊपर कर देता हूँ। तो इसको करते हैं डन। तो अब आप मेरी वीडियो देखें, चेक करें, आउट क्लास, हाय हाय पप्पू सा लग रहा हूँ। तो आपने और भी कोई मतलब कि छेड़खानी करनी है तो वीडियो के ऊपर आप छेड़खानी कर सकते हैं, अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और जैसे भी आपने करनी है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। अल्लाह हाफिज़।